नमस्कार, न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। पश्चिम बंगाल में एक महिला मुख्यमंत्री का राज होते हुए महिलाओं के साथ जिस तरह के अमानवीय अत्याचार की खबरें आ रही हैं, वह दिल दहला देने वाली है। बंगाल में विधानसभा चुनाव के बाद जो राजनीतिक हिंसा शुरू हुई थी, उसका शिकार भी सर्वाधिक महिलाएं ही बनी थीं और अब जिस तरह के गुंडाराज के आरोप लग रहे हैं, उसकी शिकार भी महिलाएं ही बन रही हैं। आरोप है कि बंगाल के संदेशखाली में तृणमूल नेता Shahjahan Sheikh के इशारे पर स्थानीय दबंग हिंदू महिलाओं का यौन उत्पीड़न करते हैं। राज्यपाल ने महिलाओं की आपबीती सुनने के बाद जो कुछ कहा है, वह दर्शा रहा है कि इन महिलाओं पर क्या बीती होगी। आश्चर्य इस बात का है कि एक महिला मुख्यमंत्री होने के बावजूद राज्य सरकार इस मुद्दे को लेकर संवेदनशील नहीं है। आश्चर्य इस बात का है कि जब बड़ी संख्या में महिलाएं यौन उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए सड़कों पर प्रदर्शन कर रही हैं, तब बंगाल पुलिस कह रही है कि हमें सिर्फ चार शिकायत मिली है, जिसमें यौन उत्पीड़न की एक भी शिकायत नहीं है। यहाँ सवाल उठता है कि बंगाल में वामपंथियों के आतंक और गुंडाराज को खत्म करने के नाम पर सत्ता में आई तृणमूल कांग्रेस के राज में क्यों एक खास समुदाय के लोगों पर अत्याचार हो रहे हैं। यहाँ सवाल उठता है कि तुष्टिकरण की राजनीति से ही क्या बंगाल का भला हो पाएगा। संदेशखाली में महिलाओं पर हुए अत्याचार को लेकर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने एक दिन पहले अपने संवाददाता सम्मेलन में जो कुछ कहा था वह हैरान कर देने वाला था, क्योंकि अब तक पाकिस्तान में ही हिंदू महिलाओं पर ऐसे अत्याचार होने की खबरें सुनने में आती थीं। स्मृति ईरानी ने तो mamata banerjee पर यहां तक आरोप लगाया कि वह अपने कार्यकर्ताओं को महिलाओं पर यौन हमले की छूट दे रही हैं। उन्होंने विभिन्न आरोपों का हवाला देते हुए कहा कि हिंदू नरसंहार पर सौदा कर ममता अपनी सत्ता का साम्राज्य चला रही हैं। घर घर जाकर ममता के गुंडे हिंदू परिवार की छोटी उम्र की बहुओं को उठाकर उनका बलात्कार कर रहे हैं और ममता उस पर चुप्पी साधे हुए हैं।
While speaking to the media, have said, TMC পার্টির লোক দেখে যাবে কোন বাড়ির বউ দেখতে সুন্দর। Translation: Men of the TMC party will come to homes and check which woman is beautiful. In Bangla, they said to journalists, Ke kom boishi, who is how young? The women of Sandeshkhali have said this to journalists regarding the TMC and their conversation with the husbands of women who are crying out for help.
In Bangla, the husbands of these Hindu women were told, তুমি স্বামী হতে পারো, কিন্তু তোমার কোনো অধিকার নেই। The Hindu women's husbands were told, you can be a husband indicating in name only, but you will now have no rights. Then the Bangla women have said to journalists about the TMC, নিয়ে চলে যাবে রাতের পর রাত। They will take us night after night. They say, যতক্ষণ তাদের মনটা না ভরবে ততক্ষণ তোমার রিহাই নেই। Till the time the TMC men were not satisfied, night after night, you have no escape. Ladies and gentlemen of the media, these are the women of Sandeshkhali who are crying out for help, for protection. Mamata Bandyopadhyay is known for the genocide of Hindus. That she will now allow her men to pick out Hindu young married women to be raped night after night in the TMC office cannot be articulated in mere words. The question is, can we as citizens be mute spectators? Who is this man who is charged by the women of Sandeshkhali of mass rape of Bengali Hindu women? And I say this because these women, when they spoke to the media locally, said that they were particularly identified for being married and Hindu. Till now, everybody was wondering who is Sheikh Shahjahan. Now the question is that Mamata Bandyopadhyay has to answer Where is Sheikh Shahjahan?
वहीं पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस की बात करें तो उन्होंने सोमवार को उत्तर 24 परगना जिले के संदेशखाली में अशांत क्षेत्रों का दौरा किया और तृणमूल कांग्रेस के फरार नेता Shahjahan Sheikh और उसके साथियों पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाने वाली महिला प्रदर्शनकारियों से बात की। इस दौरान राज्यपाल ने आश्वासन दिया कि उनकी कलाई पर राखी बांधने वाली सताई हुई महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए पूरी मदद की जाएगी। राज्यपाल बोस ने संवाददाताओं से कहा, मैंने जो देखा वो भयावह, स्तब्ध करने वाला और मेरी अंतरात्मा को हिला देने वाला था। उन्होंने कहा, मैंने वो कुछ देखा जो कभी नहीं देखना चाहिए था। मैंने कई चीजें सुनी जो कभी नहीं सुननी चाहिए थी। उन्होंने कहा, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर की भूमि पर यह सब हुआ। आपको बता दें कि राज्यपाल के दौरे के दौरान अपनी पहचान छिपाने के लिए महिलाओं ने अपने चेहरे साड़ी और चुनरी से ढक रखे थे। महिलाओं ने बोस से कई वर्षों तक स्थानीय गुंडों और उनके गिरोह द्वारा प्रताड़ित किए जाने की शिकायत की। उन्होंने इस समय गिरफ्तार गुंडों द्वारा रिहा होने के बाद उन्हें निशाना बनाए जाने की भी आशंका व्यक्त की। राज्यपाल ने कहा कि वह संविधान के प्रावधानों के तहत कानून के अनुसार इससे लड़ेंगे। उन्होंने स्थानीय महिलाओं से कहा, चिंता मत कीजिए, आपको न्याय जरूर मिलेगा। संदेश खाली से लौटने के बाद राज्यपाल बोस नई दिल्ली के लिए रवाना हो गए। वहीं राज्यपाल के संदेश खाली दौरे को ज्यादा तवज्जो न देते हुए मुख्यमंत्री mamata banerjee ने कहा, जिन लोगों पर आरोप लगे हैं उन्हें हम पहले ही गिरफ्तार कर चुके हैं। दूसरी ओर बढ़ते जनाक्रोश के जवाब में तृणमूल कांग्रेस ने घोषणा की है कि वरिष्ठ नेता पार्थ भौमिक के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल आज दोपहर को स्थिति का आकलन करने के लिए संदेश खाली का दौरा करेगा। इस बीच संदेश खाली में लगातार छठे दिन भी विरोध प्रदर्शन जारी है। यहाँ बड़ी संख्या में महिलाएं तृणमूल कांग्रेस नेता शेख शाहजहां और उनके गिरोह की गिरफ्तारी की मांग को लेकर सड़कों पर प्रदर्शन कर रही हैं। हम आपको बता दें कि उत्तर 24 परगना जिले के संदेशखाली में 5 जनवरी को Shahjahan Sheikh के परिसर में छापे मारने पहुंचे ईडी के अधिकारियों पर भीड़ द्वारा किए गए हमले के बाद से शेख वांछित है। वह इस हमले के बाद से सार्वजनिक तौर पर नजर नहीं आया है। आरोप है कि राज्य सरकार उसे बचाने का प्रयास कर रही है। इस बीच पश्चिम बंगाल पुलिस का कहना है कि हिंसा प्रभावित संदेशखाली के लोगों से उसे केवल चार शिकायतें मिली हैं, लेकिन इनमें से किसी में बलात्कार या यौन उत्पीड़न की बात नहीं है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि वहां हिंसा की घटनाओं की जांच के लिए डीआईजी रैंक की एक महिला अधिकारी के नेतृत्व में 10 सदस्यीय टीम का गठन किया गया है। उन्होंने महिलाओं को पूरी सुरक्षा का आश्वासन दिया और उनसे आग्रह किया कि अगर वे शिकायत दर्ज कराना चाहती हैं तो पुलिस से संपर्क करें। पुलिस अधिकारी ने कहा कि उन्हें चार शिकायत मिली हैं, जिनमें से एक में भी दुष्कर्म या किसी सांप्रदायिक तरह की बात नहीं है। उन्होंने कहा कि एसपी स्तर की एक महिला अधिकारी ने इलाके में घरों का दौरा कर महिलाओं से बात की है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल महिला आयोग के एक दल ने भी सोमवार को संदेशखाली के प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया और महिलाओं से बात की। आयोग के अध्यक्ष लीना गंगोपाध्याय और एक अन्य महिला सदस्य ने संदेशखाली में अनेक महिलाओं से बातचीत की। राष्ट्रीय महिला आयोग ने भी पश्चिम बंगाल सरकार को पत्र लिखकर संदेशखाली में लग रहे आरोपों पर 48 घंटे के भीतर रिपोर्ट देने को कहा है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने भी मामले का संज्ञान लिया है और आयोग का एक दल 15 तारीख को वहां का दौरा कर सकता है।
उधर यह मुद्दा अब सियासी रंग ले चुका है। पश्चिम बंगाल में हिंदुओं के नरसंहार वाली टिप्पणी के लिए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पर जोरदार हमला करते हुए तृणमूल कांग्रेस नेतृत्व ने बीजेपी पर राज्य को सांप्रदायिक आधार पर बांटने का प्रयास करने का आरोप लगाया है। टीएमसी नेता और मंत्री बीरबाहा हंसदा ने कहा, हम जानते हैं कि बीजेपी को विपक्ष शासित राज्यों में हर घटना का राजनीतिकरण करना है, लेकिन स्मृति ईरानी को अपना राजनीतिक चश्मा उतार देना चाहिए। मणिपुर से लेकर उत्तर प्रदेश तथा दिल्ली तक जहां प्रदर्शनकारी पहलवानों को सड़कों पर घसीटा गया, लेकिन केंद्रीय मंत्री ने इन मुद्दों पर बात नहीं की। हंसदा ने कहा, बंगाल की महिलाएं उन्हें बांटने की कोशिश को खारिज कर देंगी। वरिष्ठ टीएमसी नेता और मंत्री चंद्रिमा भट्टाचार्य ने भी आश्चर्य जताया कि ईरानी बीजेपी शासित डबल इंजन वाले राज्यों उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ हिंसा की घटनाओं पर चुप क्यों है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।